Good morning students, standard first subject Hindi. Last में हम लोगों ने क्षत्रिय का क्ष कंप्लीट किया, जिसकी स्पेलिंग थी के एस एच ए। तो आज का हमारा वर्ण है वो है ज्ञ। तो क्ष के बाद का वर्ण कौन सा है? ज्ञ। तो ज्ञ से ज्ञानी। ज्ञानी यानी कि जो पढ़ा लिखा होता है, जिसको सब कुछ आता है, उसको ज्ञानी कहा जाता है। तो घ से ज्ञ से ज्ञानी, तो उसकी स्पेलिंग है जी एन ए। अब हम यहाँ पे नीचे दिए गई एक्टिविटी देखेंगे। तो घ को घ के साथ जोड़ो, यानी आप लोगों को सबको ये वाली एक्टिविटी आती है। हमें घ के साथ जोड़ना है इस प्रकार से। ओके, अब हम यहाँ पे घ ढूंढेंगे और सर्कल बनाएंगे घ के ऊपर। तो इस प्रकार से हम गोला बनाएंगे। अब यहाँ पे घ के अलावा वर्ण पर क्रॉस करेंगे और हमें इस प्रकार से घ मिल जाएगा। अब यहाँ पे हम घ के नीचे रेखा खींचेंगे, तो घ के नीचे इस प्रकार से हम लाइन करेंगे, अंडरलाइन। ओके, अब आप मेरे साथ घ बनाते जाओ। तो ये है घ। अब पहले आप लोग सबको ड आता है ना, तो इस प्रकार से ड करना है। ड के बाद नीचे इस प्रकार से, और यहाँ से फिर से लाइन को ज्वाइन करके थोड़ी खींचनी है, और यहाँ से स्टैंडिंग लाइन, और इस प्रकार से घ बनेगा हमारा। तो अब यहाँ पे हम बनाएंगे हमारे तरह से। तो पहले हम ये लाइन को थोड़ी बड़ी बनाएंगे और इस प्रकार से ड करेंगे और नीचे ऐसे कर देंगे स्टैंडिंग लाइन और ऊपर हिंदी की लाइन। तो बन गया हमारा घ। तो आज का वर्ण हमारा था घ, जो हमारा हो गया। अब आप लोगों को क से घ तक वर्णमाला नोटबुक में भी लिखनी है स्पेलिंग के साथ, और ये वाला पेज भी आप लोगों को कंप्लीट करना है। ओके।